नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Drishti PCS चैनल की इस नए वीडियो में। ये हमारा Science This Week का प्रोग्राम है, जहां पर हम इस पूरे हफ्ते की विज्ञान से जुड़ी जो भी तमाम इंपॉर्टेंट खबरें रही हैं, टेक्नोलॉजी से जुड़ी जो भी इंपॉर्टेंट खबरें रही हैं, उन खबरों पर चर्चा करने की कोशिश करेंगे। और चर्चा की यूनिक बात यह है कि यहाँ पर सवालों के माध्यम से डिस्कशन होगा, ताकि आपका एक जो एग्जाम का पैटर्न रहता है उस पैटर्न को भी पकड़ा जा सके और आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपके लिए एक अच्छी सूचना यह है कि Drishti PCS जो है उसके लिए एक नया आप कह सकते हैं प्रोग्राम लेकर के आई है, जिसका नाम है PCS परीक्षण। तो आप किसी भी राज्य के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप उत्तर प्रदेश की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बिहार की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप जम्मू कश्मीर या फिर हरियाणा, झारखंड, किसी भी राज्य की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये वन स्टॉप सोल्यूशन हो सकता है। यहाँ पर आपके जो तमाम मॉक टेस्ट हैं उनकी सुविधा आपको मिलेगी। इसके अलावा जो सिलेबस का कवरेज है, करंट अफेयर का कवरेज है, पीवाईक्यू का इनडेप्थ एनालिसिस है, रियल टाइम रैंकिंग आपको देखने को मिलेगी अगर आप टेस्ट में हिस्सा लेते हैं। इसके अलावा एक्सपर्ट्स के माध्यम से जो कंटेंट तैयार होता है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल आपकी PCS की तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए ये जो प्रोग्राम होने वाला है वन स्टॉप सोल्यूशन के तौर पर सामने आता है। तो आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं और ज्यादा जो डिटेल है वो आपको दृष्टि की वेबसाइट पर मिल जाएगी, वहां से आप ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ से आगे बढ़ा जाए और एक इंपॉर्टेंट सूचना आपके लिए ये है कि drishti ias का जो मुखर्जी नगर का सेंटर था वो सेंटर अब जो है आपका नोएडा में शिफ्ट हो गया है। नोएडा में कहाँ पर? तो नोएडा में सेक्टर 15 का जो मेट्रो स्टेशन है उसके काफी करीब आपको दृष्टि का नया कैंपस देखने को मिल जाएगा। तो आप वहां पर विजिट कर सकते हैं और ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो हिंदी मीडियम का जो बैच है वो आपका 9 दिसंबर से शुरू हो रहा है और इंग्लिश मीडियम का जो बैच है वो नोएडा सेंटर पर 12 दिसंबर से शुरू हो रहा है। इसके अलावा दो और क्लासेस हैं, एक लखनऊ का सेंटर है, एक आपका प्रयागराज का सेंटर है। लखनऊ की जो क्लासेस हैं वो आपकी 29 नवंबर से शुरू हो रही हैं और प्रयागराज की जो क्लासेस हैं वो आपका 2 जनवरी 2025 से शुरू हो रही हैं। तो अगर आप इसमें से किसी भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, किसी भी कोर्स में आप जो है दिलचस्पी रखते हैं, तो आप उसके बारे में और ज्यादा जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ से बढ़ा जाए आगे और अब बातचीत की जाए अपने सवालों के बारे में। सबसे पहला सवाल आप देखें, सबसे पहला हमारा सवाल है कि ड्रैगन फ्लाई रॉकेट क्राफ्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है कि इस मिशन का उद्देश्य टाइटन पर जीवन के संभावित अस्तित्व का पता लगाना है। हमारा दूसरा कथन है कि ये रोटर, ये जो रोटरक्राफ्ट न्यूक्लियर पावर से संचालित होगा। उपयुक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है या फिर सही है? हमारे ऑप्शन अगर आप देखें, ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी सही जवाब होने का मतलब ये है कि आपके दोनों ही कथन जो हैं वो यहाँ पर सही हो जाते हैं। तो एक बार हम दोबारा से इस पर डिटेल से बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ड्रैगन फ्लाई रो, rotorcraft के बारे में। तो अगर आप रिसेंट खबरों की देखें तो स्पेसएक्स एक कंपनी है। स्पेसएक्स किसकी कंपनी है? स्पेसएक्स है आपका एलॉन मस्क की कंपनी। तो स्पेसएक्स ने यहाँ पर यह घोषणा की है कि साल 2028 में वो शनि ग्रह का एक चंद्रमा है। चंद्रमा का नाम क्या है? उसका नाम है टाइटन। तो टाइटन क्या है? शनि ग्रह का एक चंद्रमा है। शनि ग्रह के चंद्रमा टाइटन पर ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा से संचालित ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट लॉन्च जो है करने वाले हैं। इस मिशन को नासा का समर्थन भी प्राप्त होगा। इसके अलावा जो बेसिकली आपका ये जो मिशन है वो टाइटन पर जीवन खोजने के संकेतों का पता लगाएगा। इस मिशन का मुख्य उद्देश्य ये जांचना है कि टाइटन पर पानी आधारित या फिर हाइड्रोकार्बन आधारित कोई जीवन मौजूद है, जिस तरह से पृथ्वी पर मौजूद है, और अगर है तो उसका क्या रूप हो सकता है, इसके बारे में जो है यहाँ पर जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जाएगी। साथ ही इस ना, नासा का जो मिशन है, इस मिशन के लिए फाल्कन हैवी रॉकेट का चयन किया गया है। रॉकेट जो है ये भी आपका जो है स्पेसएक्स से जुड़ा हुआ है, जिसका जो मिशन है, इस मिशन की जो टोटल वैल्यू आने वाली है वो 3.3 बिलियन डॉलर के आसपास हो सकती है। इसके अलावा ये dragon fly rotorcraft Falcon Heavy rocket के साथ लॉन्च होगा और अपनी छह साल की यात्रा पूरी करेगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ये जो टाइटन की यात्रा होने वाली है, टाइटन तक पहुँचने की जो यात्रा है, ये ओवरऑल आपकी छह साल की यात्रा होने वाली है। अब इसके अलावा शनि ग्रह के चंद्रमा टाइटन के बारे में अगर आप बात करें तो ये हमारे सौर मंडल में शनि का सबसे बड़ा ग्रह है और ओवरऑल अगर आप देखें तो सौर मंडल में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कहलाता है। पहला सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो पहला सबसे बड़ा ग्रह है गैनीमिड। तो क्या है इसके नाम को दोबारा से आप याद रखें, पहला सबसे बड़ा जो चंद्रमा है हमारे सौरमंडल में वो है गैनीमिड। और गैनीमिड किसका चंद्रमा है, किसका मून है? तो गैनीमिड है आपका जुपिटर का मून है। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी, पहले नंबर पर गैनीमिड आता है, दूसरे नंबर पर टाइटन आता है। गैनीमिड जुपिटर का है और जो टाइटन है वो शनि ग्रह का है। इसके अलावा टाइटन की खास बात यह है कि पृथ्वी के वायुमंडल की तरह टाइटन का जो वायुमंडल है वो भी नाइट्रोजन से ही भरा हुआ है। तो ये चीज यहाँ पर आपकी शनि ग्रह के टाइटन के का जो चंद्रमा है उसके बारे में हमने समझी। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, आप ड्रैगन फ्लाई रोटरक्राफ्ट की तकनीकी विशेषज्ञताओं की अगर आप बात करें तो ये जो आपका रॉकेट होने वाला है, ये जो आपका एयरक्राफ्ट होने वाला है, ये परमाणु ऊर्जा द्वारा संचालित होगा। परमाणु ऊर्जा द्वारा इसको परमाणु ऊर्जा का यूज किया जाएगा और ये रोटरक्राफ्ट लगभग 2.5 पृथ्वी वर्षों तक टाइटन की सतह पर काम करेगा। ढाई वर्षों तक जो है आपका टाइटन की टाइटन की जो सरफेस है वहाँ पर काम करेगा और वहाँ पर अध्ययन करेगा। और अध्ययन में क्या पता लगाएगा? अध्ययन में ये पता लगाया जाएगा कि बेसिकली वहाँ पर क्या जल आधारित या फिर हाइड्रोकार्बन आधारित कोई जीवन मौजूद है या फिर नहीं है। चलिए, ये हमारी पहली खबर हुई। अगली खबर आप देखें, अगला अगला हमारा सवाल है, Ryugu नामक क्षुद्रग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला हमारा कथन है कि हाल ही में वैज्ञानिकों ने इस क्षुद्रग्रह के नमूनों में एक आश्चर्यजनक खोज की है। हमारा दूसरा कथन है कि हायाबुसा दो अंतरिक्ष यान ने जून 2018 में इस क्षुद्र ग्रह से सफलतापूर्वक संपन्न संपर्क जो है किया था। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए उपयुक्त में से आ, कौन सा से सही है या फिर सही है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि दोनों ही कथन यहाँ पर आपके सही हो जाते हैं। तो हाल ही में वैज्ञानिकों ने Ryugu नामक क्षुद्र ग्रह के नमूनों में एक आश्चर्यजनक खोज की है जो पृथ्वी पर लौटने के बाद पृथ्वी आधारित सूक्ष्म जीवों से भरा हुआ है। तो ये खास चीज आपको इस पूरे क्षुद्र ग्रह पर यानी कि जो आपका एस्ट्रॉइड है उस पर देखने को मिला है कि इस एस्ट्रॉइड से जो नमूने हमने प्राप्त किए हैं, जो, जो सैंपल्स लेकर के आया है हायाबुसा टू, उस सैंपल से ये पता चलता है कि बेसिकली ओवरऑल इस पूरे एस्ट्रॉइड पर जो सूक्ष्म जीव मौजूद थे उनकी संरचना लगभग पृथ्वी के सूक्ष्म जीवों की तरह ही है। तो ये एक बहुत आश्चर्यजनक खोज यहाँ पर की गई है। ये नमूने जो है आपका जापान के हायाबुसा टू अंतरिक्ष यान द्वारा एकत्र किए गए थे और हायाबुसा टू अंतरिक्ष यान जिसे 2014 में लॉन्च किया गया था और तकरीबन चार साल की यात्रा के बाद जो है ये जून 2018 में Ryugu क्षुद्र ग्रह से सफलतापूर्वक संपर्क स्थापित करने में सफल रहा था। वहीं लगभग अगर आप देखें तो 3000 फीट 900 मीटर व्यास वाला ये Ryugu क्षुद्रग्रह जो है इसका अध्ययन करने के एक साल बाद हायाबुसा दो अंतरिक्ष यान ने एक नमूना एकत्र किया और 2020 में पृथ्वी पर ये जो है आपका वापस लौट आया था और उसके बाद से लगातार इसका जो है अध्ययन किया जा रहा है, लगातार इस पर रिसर्च हो रही है और रिसर्च से नई जानकारी जो है वो हमारे सामने यहाँ पर निकल करके आ रही है। और ज्यादा डिटेल से अगर आप बात करें सूक्ष्म जीवों की खोज जो हुई है उसके बारे में आश्चर्यजनक क्या है वो अगर आप देखें तो आश्चर्यजनक दरअसल ये है कि शोधकर्ताओं ने नमूनों में तंतुयुक्त संरचनाएं देखी हैं। ये जो संरचनाएं हैं ये संरचनाएं बेसिकली आपका बैक्टीरिया का एक समूह है, जैसे बेलिसिस हो गया, इस समूह से लगभग जुड़ी हुई है। लेकिन अभी एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो आपके बैक्टीरिया हमें इस पूरे एस्ट्रॉइड से मिले हैं, इस एस्ट्रॉइड के बैक्टीरिया की पहचान तब तक नहीं की जा सकती है जब तक इनके डीएनए का विश्लेषण नहीं किया जाता, तो वो अभी तक किया जाना बाकी है। उसके बाद और डिटेल से जानकारी जो है वो हमारे सामने निकल करके आ सकेगी। आगे बढ़ा जाए, अगली खबर अगर आप देखें, अगली खबर में पूछा गया आपसे कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारे पास दो कथन है। पहला कथन है रवांडा में पहली बार मार्बर्ग रोग रोग का प्रकोप जो है सामने आया है। हमारा दूसरा कथन है कि ये एक गंभीर और अत्यधिक घातक वायरल जूनोटिक संक्रमण है जो रक्तस्रावी बुखार और रक्तस्राव का कारण बनता है। हम आ, हमें उपयुक्त में से कौन सा से कथन सही है या फिर सही है ये बताना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाता है आपका ऑप्शन सी, यानी कि दोनों ही कथन जो है वो यहाँ पर आपके सही जवाब हो जाते हैं। तो इस रोग का जो प्रकोप है वो आपका रवांडा में पहली बार आपको देखने को मिला है। बहुत गंभीर रोग है और बहुत घातक इसको माना जाता है और जूनोटिक संक्रमण है, इसकी वजह से आपको रक्तस्रावी बुखार और रक्तस्राव का कारण जो है ये बन सकता है।
तो ये ओवरऑल हमने मार्बर्ग वायरस के बारे में बात की। दरअसल इसके बारे में हम पहले भी इसी प्रोग्राम में बातचीत कर चुके हैं, तो इस पर हमने पहले डिटेल से बातचीत की थी। चलिए आगे बढ़ा जाए। अगली खबर अगर आप देखें, आगे आपसे सवाल पूछा गया है कि One Day One Genome पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारे कथन है, पहला कथन है आपका कि इसकी शुरुआत जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान एवं नवाचार परिषद ने की है। दूसरा कथन है कि इसका उद्देश्य भारत में सूक्ष्म जीवों की प्रजातियों का जीनोम अनुक्रमण करना है, यानी कि जीनोम सीक्वेस्ट्रेशन करना है। उपयुक्त में से कौन सा से कथन सही है, कथन सही नहीं है या फिर है, इसके बारे में हमें पता लगाना है। तो इसमें हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाता है आपका ऑप्शन डी। ऑप्शन डी सही जवाब इस वजह से है क्योंकि दोनों ही कथन जो हैं वो आपका सही हो जाते हैं। तो चलिए इस पर डिटेल से अगर आप बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन डी जो है वो आपका सही जवाब है, यानी दोनों ही कथन जो है वो आपके सही हैं। तो हाल ही में One Day One Genome पहल की शुरुआत की गई है। ये भारत की विशाल सूक्ष्म जीव क्षमता को प्रदर्शित करने की एक प्रमुख पहल है, यानी कि भारत में माइक्रोबैक्टीरियाज की क्या कैपेसिटी है, भारत में कितनी डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, उसको दर्शाने के लिए बेसिकली यहाँ पर इस पूरे अभियान को शुरू किया गया है। इसकी शुरुआत जैव प्रौद्योगिकी विभाग और जैव प्रौद्योगिकी अनुसंधान एवं नवाचार परिषद के सहयोग से की जा रही है। इस पहल की घोषणा नौ दिसंबर उन्नीस, नौ नवंबर 2024 को नई दिल्ली के राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान के पहले स्थापना दिवस के अवसर पर की गई थी, यानी कि हाल ही का एक अभियान है। नौ दिसंबर नवंबर 2024 को इसको लॉन्च किया गया है। इस पहल के बारे में डिटेल से अगर आप बात करें तो ये पहल हमारे देश में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीव यानी कि माइक्रोबैक्टीरिया जीवाणुओं की जो अलग-अलग प्रजातियां हैं उन प्रजातियों को प्रदर्शित करता है। इसका उद्देश्य भारत में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवों की विविध प्रजातियों, वही हमने बात की कि जो भारत में आपको माइक्रोबैक्टीरियाज की डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, उनका अध्ययन करना है, उन प्रजातियों के जीनोम अनुक्रमण के माध्यम से उनकी पर्यावरण, कृषि और मानव स्वास्थ्य में क्या भूमिका हो सकती है, यानी कि ह्यूमन हेल्थ को वो कैसे इम्पेक्ट कर सकते हैं, एग्रीकल्चर को कैसे इम्पेक्ट कर सकते हैं, हमारे वातावरण को कैसे इम्पेक्ट कर सकते हैं, इसकी स्टडी करने के लिए, इसको, इसका अध्ययन करने के लिए बेसिकली यहाँ पर आपका इस पूरी पहल को शुरू किया गया है। और आगे बढ़े आप, अगली जो हमारी खबर है, अगला हमारा सवाल आपसे पूछा गया है कि इसरो द्वारा लॉन्च की जाने वाली एआई लैब का नाम क्या है। हमारे ऑप्शन है option A my orbital infrastructure, option B M O I T D, option C probe three या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि Proba-3 नाम की एक नई एआई लेबोरेटरी जो है वो आपका इसरो द्वारा जल्द ही जो है अंतरिक्ष में लॉन्च की जाएगी। तो इसरो ने हाल ही में इस बात को बताया है कि वह अंतरिक्ष में भारत की पहली कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रयोगशाला जो है वो जल्द ही लॉन्च की जा सकती है। इसका नाम रखा गया है Proba-3। Proba-3 का उद्देश्य बेसिकली यही है कि अंतरिक्ष में डेटा प्रोसेसिंग को संभव बनाना है।
अभी क्या होता है कि अभी हमारे जो भी आपके जो भी आपके सैटेलाइट्स हैं या फिर जो भी आपके अंतरिक्ष यान हैं, वो अंतरिक्ष में जो भी डेटा एकत्र करते हैं वो डेटा पहले आपका पृथ्वी के सेंटर पर भेजा जाता है और पृथ्वी के सेंटर पर जब डेटा आता है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, उसकी प्रोसेसिंग में टाइम लग सकता है। लेकिन अब यहाँ पर नासा की योजना, सॉरी इसरो की योजना ये है कि हम अपना एक जो डेटा प्रोसेसिंग सेंटर है, जो एआई प्रयोगशाला है, उसको अंतरिक्ष में ही स्थापित कर देंगे। तो वहां से डेटा यहाँ भेजने की जरूरत नहीं है, अब डायरेक्टली वहां पर कुछ डेटा जो है उसको अंतरिक्ष में ही प्रोसेस किया जा सकता है, तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और डायरेक्ट जो निष्कर्ष है वो निष्कर्ष आपके पास ग्राउंड स्टेशन पर निकल करके आ जाएगा। तो इस पूरे ये जो आपका प्रयोगशाला है, इस प्रयोगशाला को 4 दिसंबर 2024 को पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि P S L V X L के माध्यम से जो है यहाँ पर आपका इसरो द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर एक शब्द और इंपॉर्टेंट है, वो है आपका एम ओ I T D। ये भी आपको ऑप्शन में दिखाई दिया था, ये भी इसी टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है। तो ये जो मिशन है आपका ए आई लैब लॉन्च करने का जो मिशन है, इस मिशन के साथ नई, इस मिशन के साथ जो है आपका my orbital infrastructure technology demonstration यानी कि एम ओ I T D भेजा जाएगा, जो ए आई लैब के जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं उनको टेस्ट करेगा और टेस्ट इस बात का करेगा कि क्या वो कंपोनेंट सही ढंग से काम कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे। इसके अलावा इसमें कंट्रोल सॉफ्टवेयर और अंतरिक्ष संचालन के लिए आवश्यक हार्डवेयर टेस्टिंग की सुविधा भी जो है आपका मौजूद रहने वाली है। तो ये ओवरऑल हमने आपका एआई लैब के बारे में बात की। अब अंत में एक सवाल आपके लिए मौजूद है, जिस अभ्यास प्रश्न है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। सवाल में आपसे पूछा गया है कि पृथ्वी के अस्थायी दूसरे चंद्रमा के संदर्भ में, पृथ्वी के अस्थायी दूसरे चंद्रमा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा पहला कथन है कि ये 2024 पी टी फाइव के नाम से जाना जाता है। इसे पहली बार 7 अगस्त 2024 को नासा की एटलास द्वारा देखा गया था। उपयुक्त में से कौन सा से कथन सही है या फिर है, इसका आपको जवाब देना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका सही जवाब क्या होने वाला है वो आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात की है वो आपको समझ में आए होंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवारजनों के साथ। बने रहिए इसी तरह से इन्हीं प्रोग्राम्स के लिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।